Hi friends, welcome again to another video sarkar traders के अंदर। सो, sebi ने क्या बदलाव लाए हैं, सबका हमें इंतजार था इस चीज़ के ऊपर, तो उसी के ऊपर आज का ये प्रेजेंटेशन है। बहुत ही शॉर्टली मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, जैसे कि आज मॉर्निंग अपडेट वीडियोस में भी आपको बताया था। सो, शायद आप जरूर हमारा मॉर्निंग अपडेट वीडियोस देखते होंगे, जहाँ पे C E and P बहुत क्लियरली बता दिया जाता है कि ये सी पी इस लेवल पे अच्छा होगा। सो गाइज, आज क्या-क्या चीज़ हम देख पा रहे हैं sebi bord meeting outcome report में, तो म्यूचुअल फंड के ऊपर, ओके, म्यूचुअल फंड के ऊपर जो रूल्स रेगुलेशन है इसमें कुछ चेंज, चेंजेस लाए हैं। कैसे चेंजेस लाए हैं कि पहले रिटेल ट्रेडर हम जो है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते थे और म्यूचुअल फंड उसे स्टॉक बेसिस या इंडेक्स फंड में यूज़ करते थे। बट अभी इन लोग बोल रहे हैं जैसे हम ऑप्शन ट्रेडिंग में यूज़ कर पाते हैं, हम लोग जो रिटेल ट्रेडर है ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो म्यूचुअल फंड वाले भी ऑप्शन ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो मुझे लगता है कि ये sebi का कुछ बहुत ही सोच विचार करके बनाए हैं, ताकि जो हम देखो इसमें हो क्या रहा है कि हमारे पास मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर्स के पास कोई नॉलेज नहीं है ऑप्शन ट्रेडर का, ओके, और है भी तो ग्रीडी के चक्कर में वो प्रॉफिट को लॉस कर रहे हैं। यही होता है ना कि सही जगह पे बाइंग भी कर रहा हूँ, प्रॉफिट भी ले रहा हूँ, बट सेकेंड टाइम ऐसी जगह पे एंट्री हो रहा है कि वो लॉस हो रहा है। तो इससे हम कंट्रोल नहीं हो पा रहे हम रिटेल ट्रेडर्स को। तो उनसे बचने के लिए कि आप लोग म्यूचुअल फंड में आओ और म्यूचुअल फंड में जो एफ एंड ओ सेगमेंट में काम करते हैं उनमें आ जाओ, तो उनमें बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि अगर म्यूचुअल फंड अगर ये F and O segment active हो गया है और उन्होंने सही तरीके से पैसे लगाया तो 50% मिनिमम रिटर्न वो दे सकते हैं। तो सेकंड पॉइंट हमारा यही था, ओके। और थर्ड पॉइंट ने जो उन्होंने बताया है कि फिर से यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात है कि propose in review and regulation research analysis investment advisers, यानी कि जैसे हम लोग जैसे जो यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं जो SEbi रजिस्टर्ड नहीं है, इनको SEbi रजिस्टर का ज़रूरत नहीं है, बट sebi का एक पार्ट होगा जो N I S M 12, N I S M 10 इस टाइप का जो एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम ज़्यादा से ज़्यादा एडवाइज़र दे, उनको कुछ नॉलेज आए और फिर जो यूट्यूब वगैरह बनाते हैं या आप लोगों का एडवाइस देते हैं उनको ये सर्टिफिकेट कम से कम बने। तो इसके ऊपर भी, अ, sebi ने ध्यान दिए हैं। एंड थर्ड ऑफ ऑल इन्होंने ये बताया कि F P I M F S accounts T plus zero, इसका मतलब क्या है कि हम जब कोई होल्डिंग स्टॉक बाइंग करते हैं या एफ आई जब होल्डिंग स्टॉक बाइंग करते हैं तो उसको सेटलमेंट के लिए टी प्लस वन अभी हो गया है, या फिर, अ, पहले टी प्लस टू था तो 2 से 1 घटाया गया है, अभी टी प्लस जीरो करने का कोशिश कर रहे हैं। मतलब आज ही हम बाइंग कर रहे हैं या आज ही हम सेलिंग कर रहे हैं तो वो अमाउंट हमारा आज ही सेटलमेंट हो जाए। अगर कोई स्टॉक हम बाई कर रहे हैं तो आज ही वो बाइंग कंप्लीट हो जाए। इससे क्या होगा, तो देखो जब डिले होता है ना कि आज मैं मेरा स्टॉक सेल किया हूँ वो पैसा कल आएगा, तो उसमें काफ़ी दिक्कत होता है बड़े इन्वेस्टर को।
ओके, हम, हमें भी होता है, छोटे इन्वेस्टर के भी होता है। मान लो आपके पास I R F C का स्टॉक है काफ़ी दिन से, आज आपने प्रॉफिट करके आज सेल किया, बट आपको लगा कि आज ही सेल करके कल सुबह पे दूसरा स्टॉक लेना, कभी कभी ये नहीं हो पाता है। तो ये क्लियर हो जाएगा टी प्लस जीरो जब हो जाएगा, समझ में आ रहा है सर? तो टी प्लस जीरो होने से आज का पैसा आप कल ही इस्तेमाल कर पाओगे, होल्डिंग स्टॉक जो सेल किए हो उसका पैसे को आप कल ही इस्तेमाल कर पाओगे। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा ज़रूरी न्यूज़ था वो था कि एफ एंड ओ में रिटेल ट्रेडर के ऊपर क्या बदलाव लाए हैं, क्या लॉट साइज बढ़ा रहे हैं, क्या प्रीमियम बढ़ जाएगा, इन सब चीज़ों के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं हुआ है या इसमें कोई चेंजमेंट नहीं हुआ है। सो, अभी आप लोग हैप्पी रहिए, बट सावधानी से ट्रेड कीजिए। रिटेल ट्रेडर को मैं यही कहूँगा कि आप लोग सावधानी से ट्रेड कीजिए, एक डिसिप्लिन ट्रेडर बनिए। यस, मुझे ऐसे लगता है कि ऑप्शन ट्रेडिंग में अगर आप डिसिप्लिन ट्रेडर ना बने तो फिर ऑप्शन ट्रेडिंग में सुबह का पैसा शाम को लॉस, ये कहानी चलता रहेगा। सो गाइस, आज के ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ था आप लोगों के लिए। साथ में कल है हॉलीडे, महात्मा गांधी जयंती ये, आ, तो हॉलीडे बनाइए सब लोग अच्छा से, फिर परसों मिलेंगे लाइव मार्केट में। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।